फ्रेंड्स नमस्कार, मैं हूं आपका फ्रेंड Kamal Nandlal और मैं आप सभी व्यूअर्स का welcome करता हूं आप ही के अपने चैनल Kamal Nandlal पर, यूट्यूब, फेसबुक और आईजीटीवी नेटवर्क पर। फ्रेंड्स, हम आपके लिए लेकर आए हैं Kamal Nandlal का दैनिक राशिफल, आपका राशिफल। इस राशिफल में बात करेंगे मेष से लेकर मीन राशि के राशिफल की, साथ ही साथ आपको बताएंगे राशि अनुसार कुछ सिंपल से उपाय। पंचांग की बात करेंगे, आपका lucky number, lucky colour, lucky direction, lucky time बताएंगे आपको और प्रोग्राम के आखिर में आपको बताएंगे एक ऐसा स्पेशल उपाय जो आपके लाइफ की किसी खास प्रॉब्लम को चुटकियों में दूर कर देगा। तो चलिए राशिफल की शुरुआत करेंगे पंचांग के साथ में। तो दिन है शुक्रवार का, तारीख है 22 अप्रैल 2022, वैशाख कृष्ण षष्ठी पर चंद्रमा धनु राशि और पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र में रहेंगे। दिन का लकी नंबर रहेगा 5, लकी कलर रहेगा ग्रीन, लकी डायरेक्शन रहेगी नॉर्थ। राहु काल रहेगा सुबह 10:42 से लेकर दोपहर बारह बजकर बीस मिनट तक। भद्रा रहेगी सुबह 8:42 से लेकर रात को नौ बजकर बत्तीस मिनट तक। रवि योग रहेगा सुबह पाँच बजकर उनपचास मिनट से लेकर शाम में आठ बजकर चौदह मिनट तक। दिन का सबसे शुभ मुहूर्त जो रहेगा वो रहेगा सुबह छह बयालीस से लेकर के सुबह आठ बजकर बयालीस मिनट तक। विशेष क्या है, वर्धमान योग है और इसमें धैर्य लक्ष्मी का पूजन किया जाता है और धैर्य लक्ष्मी को ही वीर लक्ष्मी कहा गया है। और हम आपको बताएंगे विशेष कि धैर्य लक्ष्मी का जो स्पेशल उपाय है वो कामकाज में आ रही बाधाओं को कैसे दूर करेगा, वीर लक्ष्मी कैसे आपकी हर्डल्स को चुटके में दूर कर देंगे। उसके लिए राशिफल आपको आखिर तक देखना पड़ेगा। तो चलिए अब राशिफल की शुरुआत करते हैं। राशि नंबर 1 मेष यानी कि एरीज के साथ में खान पान पर नियंत्रण रखें, व्यर्थ के दिखावे से दूर रहें, सोचे हुए काम पूरे होंगे, कार्यशैली में बदलाव लाएंगे, कारोबार में उम्मीद से कम लाभ होगा। उपाय ये करें कि इच्छा अनुसार आटा दान करें। दूसरी राशि वृष यानी टॉरस की बात करेंगे। दफ्तर में काम का दबाव रहेगा, नौकरी में प्रमोशन के योग हैं, सोच समझकर ही निवेश करें, रचनात्मक काम में मन लगेगा, संबंधों में सुधार आएगा। उपाय ये करें कि इत्र का इस्तेमाल करें। तीसरी राशि मिथुन यानी जेमिनाई की बात करेंगे। दफ्तर में कड़ी मेहनत करेंगे, मानसिक रूप से परेशान रहेंगे, खास काम में जीवन साथी सहयोग देगा, कारोबारी लाभ मिलेगा, सेहत पर ध्यान दें। उपाय ये करें कि धर्मस्थल में घी का दीपक। चौथी राशि कर्क यानी कि कैंसर की बात करेंगे। कारोबारी लाभ के योग हैं, सामाजिक मान सम्मान मिलेगा, साहस और पराक्रम में वृद्धि होगी, धर्म कर्म में रुचि बढ़ेगी, बच्चों के साथ में समय बिताएंगे। उपाय ये करें कि पूजा घर में चंदन चढ़ाएं। पांचवी राशि सिंह यानी कि लियो की बात करेंगे। नए काम करने का मौका मिलेगा, बाधाओं का अंत होगा, आर्थिक स्थिति परेशान करेगी, प्रेम प्रसंग में सफलता मिलेगी, संतान से सहयोग मिलेगा। उपाय ये करें कि थोड़ी सी शक्कर जो है वो जल प्रवाह करें। छठी राशि कन्या यानी कि वर्गो की बात करेंगे। करियर में मौके मिलेंगे, पारिवारिक शुभ काम की योजना बनेगी, कारोबार में लाभ के योग हैं, व्यवहार अपना काबू में रखें, मित्रों के साथ में समय बिताएंगे।
उपाय ये करें कि चंदन का प्रयोग करें। सातवीं राशि तुला यानी कि लिब्रा की बात करेंगे। अरसे से फंसा हुआ धन वापस मिलेगा, पारिवारिक सुख बढ़ेगा, मनोरंजन के कार्यों में रुचि बढ़ेगी, कीमती वस्तुएं संभाल कर रखें, सेहत में सुधार आएगा। उपाय ये करें कि चावल के दाने पर्स में रखें। आठवीं राशि वृश्चिक यानी कि स्कॉर्पियो की बात करेंगे। सेहत पर ध्यान दें, कारोबार में निवेश करेंगे, खास व्यक्ति से मुलाकात होगी, घर में आनंद का माहौल रहेगा, पिता कामकाज में सहयोग देंगे। उपाय ये करें कि घर के अग्नेय कोण में दीपक जलाएं। नवी राशि धनु यानी कि सजिटेरियस की बात करेंगे। आर्थिक क्षेत्र ठीक रहेगा, घरेलू काम में भागदौड़ रहेगी, कारोबारी विस्तार की योजना बनाएंगे, दफ्तर में अधिकारी सहयोग देंगे, रिश्तों में कड़वाहट आएगी। उपाय यह करें कि गरीब महिला को मैदा दान करें। दसवीं राशि मकर यानी कि कैप्रिकॉर्न की बात करेंगे। सोच समझकर ही नौकरी में बदलाव करें, साहित्य में रुचि बढ़ेगी, संतान की चिंता रहेगी, सोच समझकर कारोबारी निर्णय लें, सेहत पर ध्यान दें। उपाय ये करें कि मैदा से बने हुए पकवान खाएं। ग्यारहवीं राशि कुंभ यानी कि एक्वेरियस की बात करेंगे। मन में उलझन रहेगी, कानूनी मामले सफल रहेंगे, काम को बेहतर ढंग से करेंगे, कार्यक्षेत्र में बदलाव आएगा, दूसरों के मामले में हस्तक्षेप से बचें। उपाय ये करें कि लक्ष्मी जी पर लाल फूल चढ़ाएं। बारहवीं राशि मीन यानी पाइसेस की बात करेंगे। मन शांत रहेगा, फैसले लेने में जल्द उलझन रहेगी, दाम्पत्य में तनाव रहेगा, खान पान में ध्यान दें, खान पान पर। छात्रों को पढ़ाई लिखाई जो है उनकी वो बेहतर रहेगी। उपाय ये करें, ओम शुम शुक्राय नमः या ओम शुक्राय नमः इस मंत्र का जाप करें। तो दोस्तों अब समय है आज के स्पेशल उपाय का, वो स्पेशल उपाय जो कामकाज से बाधा दूर कराएगा। देखिए, एक शुक्रवार का दिन है, वर्धमान योग बन रहा है, खास दिन है वीर लक्ष्मी के पूजन का। वीर लक्ष्मी को धैर्य लक्ष्मी को ही कहते हैं। और ऐसे में आप क्या करें, महालक्ष्मी का पूजन करें और देवी लक्ष्मी पर चढ़े हुए सूखे आंवले जो हैं, देवी लक्ष्मी पर सूखे हुए आंवले चढ़ाएं और जो चढ़े हुए आंवले हैं ये लाल वस्त्र में बांधकर इसे छुपा कर रख दें कहीं पे। और इस पूरे प्रयोग में एक विशेष मंत्र का जाप करें, ओम श्रीम ह्रीम क्लीम वीर लक्ष्मी नमः। आश्वस्त करता हूं आपको, कामकाज से निश्चित सारी बाधाएं दूर होंगी। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, कल आपसे फिर मुलाकात होगी, इजाजत दीजिए, नमस्कार, नमः शिवाय।